हालो दोस्तों स्वागत है आप सबका जी गुरुची में मेरा नाम वर्शा है और आज मैं आपके लिए एक बहुत ही यूनीक और बहुत ही इंट्रेस्टिंग वीडियो लेगते क्या लिए जी हाँ आज मैं आपको बताने वाली हूँ ऑंलाइन इंस्टिट्ईूट्स की बारे में आज तक दोस्तों जितने भी अच्चे हैं वह ज्यादा तर बच्चे ओफलाइन क्लासेज जादा प्रेफर करते थे Quindi zooms लेकिन जब सही कोविट की सिचुएशन आई है इसके बाद से सभी बच्चों की ओसलाइन क्लास लेने में बहुत जादा प्रॉप्लमानी शुरू हो गई है क्योंकि जब आपके कोचिंग इस्टिट्यूट बंद हो गई तो आपको प्रिपरेशन करने के आपकी स्ट्राटेजी पूरी तरीके से वहाँ पर डिस्टर्ब हुई आपकी प्लानिंग स्टडीज की बहुत जादा डिस्टर्ब हुई तो इस तरीके से बच्चों ने चाहे वो स्कूल की बच्चे हों चाहे कॉलेज की बच्चे हों या कॉम्टेटिव एक्जामिनेशन की प्रिपरेशन करने बाले बच्चे हों तो और सबसे सेफ भी इस वक्त यही है क्योंकि कोविट का टाइम चल रहा है घर बैठ करके आपको सबसे सेफ एजुकेशन यही पर मिल सकती है और अगर कोविट का टाइम ना भी हो तो भी आपका बहुत ज़्यादा ट्रावल टाइम यहां पर बचता है जितना टाइम आप कोचिंग इंस्ट्यूट्स ट्रावल करने में लगाते हैं खास तो और पे बड़े शहरों में मिनिमम से मिनिमम टू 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 आज आपका लगता ही लगता है ट्रावल टाइम में वो पूरा का पूरा ट्रावल टाइम यहां पर सेव हो जाता है आपका आपकी ठकावट सेव हो जाती है और आपको अपनी प्रप्रेशन करने के लिए और जाता एक्स्ट्रा टाइम मिलता है तो ऑनलाइन एजुकेशन क बात की है online education में आज हम बात करेंगे online institutes की दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आप एक बारी ये list देख सकते हैं कि कौन सी rank पर कौन सा institute मौझूद है online preparations करने के लिए इस exam की उससे पहले मैं आपको ये बता देना चाहते हूं कि हम already एक short video upload कर चुके हैं जिसमें हमने ranking wise सभी institute औ आप एक बारी देख सकते हैं कि कौन सी rank पर कौन सा institute है और सभी institute के बारे में individual video भी हम upload कर चुके हैं और एक combined video भी upload कर चुके हैं और इन सभी वीडियो का link नीचे description box में मौझूद है आप उन्हें visit कर सकते हैं आप उनके बारे में और जाधर retail information ले सकते हैं तो दोस्तों आज मैं बात कर रही हूं Olive Board Institute की Olive Board Institute का नाम आपने जरूर सुना होगा इनकी preparation strategies भी काफी ज्यादा famous है और इनकी test series तो बहुत ही ज्यादा famous है जितनी भी test series IDPS SO की test series जितनी भी हैं उनमें सबसे ज्यादा hard test series इनी की कहलाती है Olive Board की ही कहलाती है Olive Board की strategy यही है कि बच्चे जितन ज्यादा से ज्यादा हाड test series घर पर timer लगा कर एदेंगे उतना ही paper उनको आसान लगेगा तो इसी strategy के साथ इनकी test series काफी ज्यादा famous है और Olive Board IDPS SO की online preparations के लिए rank number 2 पराता है तो इनके features की बात करें तो इनके features आपके सामने screen पर मौझूद है जैसा कि हर फेमस institute का होता है इनका भी study material आपको course के साथ ही provide किया जाएगा और सर्फ इतना ही नहीं इनके study material के अलावा important topics के आपको अलग से notes दिये जाती है जहां tips and tricks के basis पर कैसे आप shortcut में जंदी से जंदी कि किसी मी question को solve कर सकते हैं उसकी proper tricks आपको दी जाती है उस में step by step आपको notes प्रवाइड किये जाती हैं ये institute आपको बहुत ही unique way में बढ़ाता है बहुत ही अच्छे way में बढ़ाता है इनके अलावा इनकी जो faculties है वो बहुत ही ज्यादा experienced है और बहुत ही ज्यादा expert faculties है इन जब भी आपको कोई भी doubt है किसी भी subject में तो वो timely clear करिया जाता है आपका ताकि आप अपने preparation को आगे लेकर के जा सके तो ये institute आपको हर वे में help करता है आपके exam को qualify करने के लिए interview के लिए personality development की classes भी यहाँ पर दी जाती है और इनका fee structure भी बातियों के मगाबले काफी जाद है हमारी page का link नीचे description box में मौचो है तो thank you so much तोस्तों हमारी वीडियो देखने के लिए हमारी वीडियो को please please like कीजिए share कीजिए हमारे चानल को subscribe कीजिए और bell बटन को press करना परिकुल मत भूलिए क्योंकि हम लोग बहुत जादा महनत करके आपके लिए ये videos लेकर के आती है मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में जहां हम बात करेंगे एक नई location की एक नई वीडियो की एक नई information के साथ हम मिलेंगे तब तक के लिए अपनी preparation को जारी रखिए all the very best for your preparations